नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, वैकेंसीज का शानदार अपडेट एक बार फिर से लेकर आए हैं और आज की ये जो वैकेंसी रहने वाली है वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है और परमानेंट बेसिस की यहाँ पर जॉब निकल कर सामने आई है। तो दोस्तों, यहाँ पर ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे और जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस यह निकाला गया है आपका All India Institute of Medical Science Jodhpur के द्वारा ये वैकेंसी का शानदार अपडेट निकल कर सामने आया है। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं यहाँ पर पूरी भर्ती प्रक्रिया के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जॉब लोकेशन एंड कहाँ से भर्ती आपकी निकाली गई है। देख सकते हैं All India Institute of Medical Science Jodhpur. तो दोस्तों, aiims jodhpur के द्वारा यहाँ पर ये वैकेंसी निकाली गई है। ये आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर मतलब भर्ती विज्ञापन क्रमांक एंड दस मई को आपका ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है दोस्तों। और बात करते हैं यहाँ पर ऐसी कौन सी पोस्टें हैं जहाँ पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बढ़ चलते हैं पदों की ओर। तो यहाँ पर देखेंगे second technical officer technical supervisor की पोस्ट है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों, B S C in medical lab technology होना चाहिए, प्लस दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ठीक, यदि ये नहीं है तो लिखा है four post in anaesthesia operation theatre, B S C in O T technique अथवा उसके समकक्ष इक्विवेलेंट विथ टेन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ठीक, यदि ये नहीं है तो लिखा है डी में ten plus two plus diploma in O T and तेरह साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ठीक है, तो ये आपकी एलिजिबिलिटी रखी गई है। वेतन की बात करेंगे, लेवल सेवन रहेगा और चवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार। पे ग्रेड आपका रहेगा छियालीस सौ ग्रेड पे का वेतन है, काफ़ी अच्छी सैलरी है। और यहाँ पर देखेंगे ग्रुप बी की पोस्ट है ये, not exceeding चालीस साल। ठीक है, चालीस साल यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है, जनरल के लिए है और कैटेगरीज वाइज आपको छूट मिल जाएगी। दस पोस्ट यहाँ पर कैटेगरी में भी डिवाइड किया गया है। आगे बढ़ते हैं, वोकेशनल काउंसलर, ये काउंसलर की पोस्ट है दोस्तों। यहाँ पर post graduate degree psychology sociology वाले यहाँ पर अप्लाई करेंगे। आगे बढ़ते हैं, audiometry technician E N T की पोस्ट है, तो जिनके पास बी एस सी डिग्री है इन स्पीच एंड हियरिंग से वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगला पोस्ट है दोस्तों C S S T technician, पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ बयालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है। क्वालिफिकेशन की बात करेंगे दोस्तों, बी एस सी होना चाहिए आपका, किससे, माइक्रोबायोलॉजी से, या फिर B S C M L T होना चाहिए। ठीक, प्लस तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास हॉस्पिटल का, C S S T in twenty two hundred bedded hospital. तो सी एस एस टी मतलब सेंट्रल Central sterile supply department, जो कि आपका ओ टी ओ टी का जो डिपार्टमेंट आपका रहता है, इक्विपमेंट सप्लाई वगैरह, स्टेराइल सप्लाई, ठीक है, स्टेराइल इक्विपमेंट, तो यहाँ से आपका आपका एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और यदि ये बी एस सी माइक्रो या फिर बी एस सी एम एल टी नहीं है तो Staff Nurse वाले भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, उनको भी दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए पड़ेगा, ठीक है। सेम सिचुएशन रखी गई, पांच पोस्ट हैं यहाँ पर। अगला पोस्ट है सिक्स नंबर पर देखेंगे इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ टेक्निकल असिस्टेंट, बयालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करेंगे, टेन प्लस टू होना चाहिए आपका, साथ में यहाँ पर सर्टिफिकेट या डिप्लोमा होना चाहिए किसका, इलेक्ट्रो इकोकार्डियोग्राफी का, ठीक है, और साथ में दो साल का एक्सपीरियंस होगा तो आप अप्लाई करेंगे। एक पोस्ट है यहाँ पर। अगला पोस्ट है यहाँ पर दोस्तों ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की, बयालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है, दो पोस्ट है जनरल कैटेगरी से। यहाँ पर भी ten plus two science subject से होना चाहिए एंड फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से, वो बैचलर डिग्री होना चाहिए आपके पास में ऑक्यूपेशनल थेरेपी का, और दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। रेडियोग्राफिक का है यहाँ पर बयालीस सौ ग्रेड पे, बी एस सी होना चाहिए आपके पास में रेडियोग्राफी से, या फिर डिप्लोमा है रेडियोग्राफी का तो दो साल का एक्सपीरियंस लगाना पड़ेगा। पंद्रह पोस्टें हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ चलते हैं स्पीच थेरेपिस्ट ई एन टी, ठीक है, बयालीस सौ ग्रेड पे है, बी एस सी डिग्री होना चाहिए स्पीच एंड हियरिंग से, आप अप्लाई कर पाएंगे। आगे बढ़ चलते हैं T B and chest disease health assistant, बयालीस सौ ग्रेड पे का है, दो पोस्ट हैं। यहाँ पर भी बी एस सी नर्सिंग वाले अप्लाई करेंगे और दो साल का एक्सपीरियंस उनको है या फिर तो लगा सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, यहाँ पर बी एस सी नर्सिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, डिप्लोमा इन नर्सिंग, यदि डिप्लोमा वाले अप्लाई करें तो उनको एक्सपीरियंस लगाना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं टेक्निकल असिस्टेंट टेक्नीशियन, बयालीस सौ ग्रेड पे है। क्वालिफिकेशन की बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर B S C in medical lab technology, B S C M L T होना चाहिए, प्लस पाँच साल का एक्सपीरियंस। दोस्तों यहाँ पर लैब वाले कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। टोटल पोस्ट आपकी सैंतीस हैं, तो B S C M L T होना चाहिए और पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, तब आप अप्लाई कर पाएंगे। यदि आपके पास में डिप्लोमा है डी एम एल टी का तो आपको आठ साल का एक्सपीरियंस लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये पोस्ट हैं और यहाँ पर लिखा हुआ four post in anaesthesia operation theatre B S C in O T techniques, तो पाँच साल का experience, ten plus two science subject से डिप्लोमा है ओ टी का तो आठ साल का एक्सपीरियंस, ठीक है। तो इस तरह से यह पोस्ट डिवाइड की गई हैं। टेक्निकल ऑफिसर का देखेंगे यहाँ पर डेंटल डेंटल टेक्नीशियन, तो ये डेंटल की पोस्ट है यहाँ पे, ten plus two science subject से प्लस दो साल का डेंटल हाइजीन का डिप्लोमा लगा सकते हैं और वह वो अप्लाई कर सकते हैं इनको, लेकिन पाँच साल का एक्सपीरियंस लगाना पड़ेगा। सेंट्रल की पोस्ट है इसलिए एक्सपीरियंस सब में मांगा गया है। और आगे बढ़ चलते हैं ये physiotherapist की पोस्ट है, ये मल्टी रिहेबिलिटेशन वर्कर, ये भी आपकी फिजियोथेरेपी की पोस्ट है। ठीक दोस्तों, टोटल सत्रह तरह की पोस्ट यहाँ पर शामिल की गई हैं। और यहाँ पर आपको दोस्तों ऑनलाइन माध्यम में फॉर्म फिलअप करना लिखा हुआ है, application only through online mode में, ठीक है। इसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा और इसके बाद आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी और दो साल का प्रोविजन पीरियड रखा गया है। और देख लेते हैं यहाँ पर इसकी एग्ज़ाम फीस के बारे में। एज रिलैक्सेशन में इस तरह से आपको छूट मिलने वाली है, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ीस देखेंगे यहाँ पर general O B C E W S के लिए तीन हज़ार रुपये हैं और S C S T P W D candidates के लिए चौबीस सौ है, ठीक है। तो ये आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रखेगी और कैटेगरी में इस तरह से आपको छूट मिलेगी। एस सी एस टी पाँच साल, ओ बी सी को तीन साल, पी डब्ल्यू डी के लिए दस साल का छूट मिलेगा, ठीक है। और अब बात करते हैं कि लास्ट डेट की दोस्तों, तो इसकी जो लास्ट डेट है दोस्तों है बीस दिन। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका एडवर्टाइजमेंट रिलीज होने के डेट से बीस दिन तक आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है बीस डेट। और देख लेते हैं आपका एप्लीकेशन जो एडवर्टाइजमेंट रिलीजिंग डेट है वो है दस मई, मतलब दोस्तों बीस प्लस दस तो तीस मई तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक दोस्तों। और website की लिंक और इस पीडीएफ की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप इसको पहले आसानी से पढ़ें, पूरा केयरफुली रीड करें। यदि आपको समझ में आए अप्लाई करना चाहिए तो आप अप्लाई करें, ठीक है दोस्तों। हमारा मकसद है आप सभी को रिक्रूटमेंट अपडेट वैकेंसी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचाना, आपको इन्फॉर्मेशन देना। ठीक दोस्तों, यदि आपको उचित लगे तो आप फॉर्म फिलअप करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Thank you so much. जय हिंद।